जय हिंद साथियों, ये बायोलॉजी की नेक्स्ट क्लास है। इससे पहले बायोलॉजी की हम क्लास अपलोड कर चुके हैं, जिसमें आपको सेल बता चुके हैं, कोशिका को पूरे अच्छे से समझा चुके हैं। बताया था हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई इनकी क्या है, कोशिका है। जिस प्रकार मकान की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, उसकी क्या होती है, ईंट होती है। उसी प्रकार हम लोगों में बता दिया था कि क्या होती है, कोशिका होती है। कोशिका का पूरा बताने के बाद आज देखते हैं डीएनए और आरएनए। dna rna देखो क्या होता है। मैंने आपको ये कोशिका बताई थी, कोशिका के सभी अंग बता दिए थे। इधर बता दिया था कोशिका का अंग माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, ठीक है, सेंट्रोसोम, गोल्जी बॉडी, और क्या बता दिया था, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आदि, ये सभी अंग बता दिए थे। इसके अंदर भी बताया था कोशिका के अंदर क्या होता है, केंद्रक होता है। और केंद्रक इसमें मैंने आपको द्रव बताया था, इसमें पूरे सभी एक दूसरे से अंग सट न जाएं, इस कारण इसमें क्या भरा होता है, क्या भरा होता है, जो द्रव भरा होता है उसे कोशिका द्रव कहते हैं। इसी प्रकार केंद्रक में भी कुछ अंग होते हैं, वो न सट जाएं तो इसमें भी एक द्रव भरा होता है जिसे केंद्रक द्रव कहते हैं। क्या कहते हैं, केंद्रक द्रव। अब इस केंद्रक को वाल्डेयर ने खींच के इसमें से क्या बना दिया था, गुणसूत्र बता दिया था, गुणसूत्र बना दिया था। किसने खींचा था, वाल्डेयर ने, ठीक है। तो वाल्डेयर ने जब खींचा तो ये गुणसूत्र हमेशा दो एक साथ लिखे जाते हैं। हमने दो गुणसूत्र एक साथ लिखे। गुणसूत्र में बता दिया था, मानव में संख्या में देखा जाए तो 46 और जोड़े में देखा जाए तो 23 जोड़ा था, जिसमें 22 गुणसूत्र कैसे बता दिए थे, सबके महिला तथा पुरुष के कैसे बता दिए थे समान। पुरुष में अगर हो जाएगा, मेल में हो जाएगा तो बता दिए थे, मेल में क्या हो जाता है, एक्स और वाई बता दिया था, और, और, और महिला में बता दिया था क्या हो जाता, एक्स और एक्स हो जाता। बता दिया था लड़का होना या लड़की होना वो लड़के पे निर्भर करता है, ना कि महिला पे। ये पीछे के वीडियो में हम बहुत आप, आपको आज समझते हैं डीएनए और आरएनए। अब जब इसे खींच दिया वाल्डेयर ने तो इसे गुणसूत्र निकाल दिया। मैंने तेईस, तेईस यानी कि एक गुणसूत्र को पूरा जोड़े के साथ लिखा है। अब जब गुणसूत्र को भी खींचा तो क्या प्राप्त हुआ, डीएनए प्राप्त हुआ। क्या प्राप्त हुआ, डीएनए। इसका अवलोकन कार्ल्सबर्ग ने किया था। किसने किया था, कार्ल्सबर्ग ने किया था। डीएनए का अवलोकन अगर पूछा जाए तो कार्ल्सबर्ग ने किया था।
और प्रयोगशाला में डीएनए को हरगोविंद खुराना ने देखा था। तो देखो जब इसे खींच दिया, पहली बात तो इसे समझ लो, जब इसे खींचते तो इसमें क्या होता है, केंद्रक में क्या होता है, केंद्रक अम्ल होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है। क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड। और न्यूक्लिक एसिड के ही आधार पे शर्करा के हिसाब को देखते हुए इसे कितने भागों में बांट देते हैं, दो भागों में। एक हो जाता है डीएनए की फुल फॉर्म हो जाती है deoxyribose nucleic acid, deoxyribose nucleic acid. और आरएनए की फुल फॉर्म हो जाती है राइबोस न्यूक्लिक एसिड। हमारा न्यूक्लिक एसिड दोनों में पीछे आ रहा है, तो केंद्रक कितने प्रकार का हो जाता है, दो प्रकार का, क्या, डीएनए और आरएनए। केंद्रक अम्ल कितने प्रकार का हो जाता है, दो प्रकार का, डीएनए और आरएनए। अब देख लेते हैं डीएनए और आरएनए। इसके बाद आ जाता है पॉलीन्यूक्लियोटाइड। अब देखो पॉलीन्यूक्लियोटाइड क्या होता है, बता दिया था कि अवलोकन कार्ल्सबर्ग ने यहाँ पे किया था डीएनए का, और प्रयोगशाला में इसे हरगोविंद खुराना ने देखा था। किसने देखा था, हरगोविंद खुराना ने, ठीक है। अब जब इसे क्या कर दिया, डीएनए यहाँ पे बन गया, तो डीएनए को थोड़ा और खींच दिया। जब डीएनए को और खींच दिया तो इसमें से क्या निकल आए, जीन निकल आए। क्या निकल आए, जीन। अच्छा, डीएनए को ही हम लोग क्या कहते हैं, डीएनए को ही अनुवांशिक पदार्थ कहते हैं, ठीक है। डीएनए को ही क्या कहते हैं, अनुवांशिक पदार्थ कहते हैं। डीएनए अनुवांशिक पदार्थ ये है कि जो हम लोगों की उंगली और ये संरचना जो भी आगे आने वाली संतान में बननी है, तो वो किसमें सब ये सब सेव होता है कि डीएनए में सेव होता है कि कान ऐसा होगा, नाक ऐसी होगी, आंख ऐसे होंगे, रंग ऐसा होगा, वो सब किसमें होगा, डीएनए में सेव। तो इसी कारण इसे डीएनए को अनुवांशिक पदार्थ कहते हैं। जिस प्रकार पहलवान का लड़का पहलवान नहीं होता है, तो कारण यही है कि डीएनए में होता, ना कि उसके क्या होता है, जीन। जीन भी किसमें होते हैं, डीएनए। ये सब दिमाग में होता है और यह शरीर पे होता है, लेकिन अनुवांशिक पदार्थ में नहीं होता है। तो हम कहें कोई विद्वान है तो विद्वान का लड़का विद्वान नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि उसका दिमाग विद्वान को, विद्वान का तो दिमाग है ना, अब दिमाग अनुवांशिक पदार्थ से तो संबंधित है नहीं, लेकिन दिमाग बनेगा, लेकिन ये नहीं कि विद्वान के जो दिमाग में है वो बच्चे के भी दिमाग में चला जाएगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अनुवांशिक पदार्थ क्या है, डीएनए है। और डीएनए का ही जब कोई मर्डर वगैरह कुछ भी हो जाता है या फिंगर प्रिंटिंग किसी की ली जाती है तो उसका डीएनए ही प्रिंटिंग लिया जाता है। ऐसे तो कोई कहने लगेगा कि हम किसी के पुत्र हैं या किसी के पुत्र हैं, बड़ा पैसा वाला देख लेंगे तो उसी को कह डालेंगे हम उनके पुत्र हैं, तब भी उन लोगों का क्या किया जाता है, डीएनए टेस्ट किया जाता है। दुनिया में किसी की भी डीएनए मैच नहीं खा सकती, एक जैसी डीएनए किसी की नहीं हो सकती, सबकी अलग अलग होती। चाहे फिंगर प्रिंटिंग की बात कर लें तो वो भी क्या होती, अलग अलग होती, ठीक है। हाँ, रूपरेखा मैच खा जाएगी, शकल मैच खा जाएगी, लेकिन डीएनए प्रिंट फिंगर प्रिंटिंग नहीं मैच करेगी। इसका अगर डीएनए का रिसर्च सेंटर पूछ दिया जाए तो वो इसका कहाँ, हैदराबाद में है। कहाँ पे है? हैदराबाद में। याद रखना डीएनए का रिसर्च सेंटर कहाँ है, अनुसंधान कहाँ है, हैदराबाद में। तो डीएनए का अवलोकन किसने किया था? कार्ल्सबर्ग ने किया था। और प्रयोगशाला में, प्रयोगशाला में हरगोविंद खुराना ने दिखा। और डीएनए का जो मॉडल है वो वॉटसन एंड क्रिक ने दिया था। किसने दिया था? वॉटसन एंड क्रिक ने। इन्होंने कहा था कि डीएनए की आकृति कैसी होती है, द्विडिम्बलाकार या द्विचक्राकार। जैसे ये आप देख रहे हैं, ये जो संरचना बन रही है ऐसी ऐसी और ऐसी ऐसी, ये देखो द्विडिम्बलाकार बन रही है, तो ये क्या कह दी थी, ये कैसी होती है आकृति चक्र। इसे इंग्लिश में डबल स्टैंडर्ड कह सकते हैं। तो कैसी होती है द्विडिम्बलाकार? ये किसने कहा था? डीएनए, ओ सॉरी वाटसन एंड क्रिक ने कहा था। वाटसन एंड क्रिक ने कहा था। और जब डीएनए को और खींच दिया तो, तो इसमें क्या निकला था, क्या निकला था? जीन। तो अगर पूछ दे डीएनए का मॉडल किसने दिया था, तो वाटसन एंड किसने दिया था? क्रिक ने दिया था। इसकी वजह से इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था। अब देखते हैं डीएनए की संरचना को समझ लेते हैं। सबसे प्रथम आ जाता है पॉलीन्यूक्लियोटाइड। अब पॉलीन्यूक्लियोटाइड देखो क्या होता है, न्यूक्लियोटाइड देखो क्या हो जाता है। न्यूक्लियोटाइड ऐसे समझ लो, न्यूक्लियोटाइड मीन्स होता है श्रृंखलन। ये जो श्रृंखला है, ये जो श्रृंखलन दिख रहा है, ये को क्या कहते हैं? श्रृंखला कहते हैं। और जब श्रृंखला लंबी हो जाए तो उसे श्रृंखलन कहने लगते हैं, तो इसे क्या कह देते हैं? पॉली, क्या कह देते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड कह देते हैं। लंबी श्रृंखला, पॉलीमिस, जैसे अभी आप टेक, जैसे पॉलीटेक्निक होता है तो टेक्निक में क्या लगा दिया? पॉली, पॉलीमिस होता है अधिक हो जाता है, तो क्या हो गया? पॉलीटेक्निक हो गया। जब कोई चीज बढ़ा दी है तो उसमें क्या लगा देते हैं? पॉली, यानी कि अधिक कर दिया, तो क्या ऐसे ही इसकी श्रृंखला क्या हो जाती है? अधिक होती है, तो इसी कारण क्या लगा देते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। और पॉलीन्यूक्लियोटाइड को दो भागों में बांटते हैं, एक आ जाता है फॉस्फेट और एक आ जाता है न्यूक्लियोसाइड। क्या आ जाता है? न्यूक्लियोसाइड आ जाता है। अब फॉस्फेट को देखो, ये तत्व है, क्या है? तत्व। तो डीएनए में कौन सा तत्व पाया जाता है तो बता देंगे फॉस्फेट पाया जाता है। क्या जा पाया जाता है? फॉस्फेट तत्व पाया जाता है, ठीक है। अब देखो न्यूक्लियोसाइड को भी, न्यूक्लियोसाइड को भी दो भागों में बांटते हैं, किसमें किसमें? एक शुगर में और एक नाइट्रोजन बेस में। एक शुगर में और एक नाइट्रोजन बेस में, एक शुगर में और एक नाइट्रोजन बेस में।
अब देखो शुगर को भी दो भागों में बांटते हैं। ये जो ये अभी संरचना डीएनए आरएनए, अब देखो शुगर को भी किसमें बांट देते हैं, दो भागों में। कौन सा, एक राइबोस शुगर और एक डीऑक्सी राइबोस शुगर। अब जैसे आर में आरएनए में आपको न्यूक्लिक एसिड तो यही बता दिया था, और मैंने बता दी थी इसमें शर्करा और होती है, तो शर्करा राइबोस में क्या हो जाएगी, यहाँ पे क्या हो जाएगा, आरएनए हो जाएगा, राइबोस शर्करा हो गई। और इधर का करें डीएनए बता दें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डीएनए, डीएनए तो क्या हो जाएगा, कौन सी शर्करा हो जाएगी, डीऑक्सी राइबोस शर्करा। और डीऑक्सी राइबोस और ये बाद वाला जोड़ देंगे न्यूक्लिक एसिड, तो ये फुल फॉर्म भी हो गई, deoxy ribose nucleic acid, DNA हो गया। ठीक है, अब आगे देखते हैं नाइट्रोजन बेस। अब देखो एक तो न्यूक्लियोसाइड को कितने भागों में बांट दिया, शुगर में, शुगर का समझा दिया। डीएनए में कौन सी शुगर होती है, राइबोस, कौन सी होती है, डीऑक्सी राइबोस शुगर। जबकि आरएनए में अगर कोई शुगर पूछे तो कौन सी हो जाती है, राइबोस शुगर होती है। और एसिड तो बता ही दिया केंद्रक। ठीक है, अब आते हैं नाइट्रोजन बेस पे। नाइट्रोजन बेस देखो इसे भी दो भागों में बांटते हैं, एक प्यूरीन हो जाता है और एक पिरिमिडीन। अब प्यूरीन पिरिमिडीन देखो क्या होता है, ऊपर वाला क्या हो जाता है, प्यूरीन हो जाता है, और नीचे वाला क्या हो जाता है, पिरिमिडीन हो जाता है। क्या हो जाता है, पिरिमिडीन, ये वाला। ठीक है, ऊपर वाला प्यूरीन, नीचे वाला क्या हो जाता है, पिरिमिडीन हो जाता है। ठीक, तो ऊपर वाला क्या हो गया, पिरिमिडीन और प्यूरीन। अब देखो प्यूरीन में जो नाइट्रोजन बेस पाया जाता है वो क्या पाया जाता है, यहाँ पे एडेनिन होता है और क्या होता है, ग्वानिन होता है। क्या होता है, एडेनिन और क्या होता है, ग्वानिन। तो याद रखना प्यूरीन में एजी, प्यूरीन में क्या आएगा, एजी, प्यूरीन में क्या आ जाएगा, एजी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एजी। क्या आ जाएगा, एजी। प्यूरीन में क्या हो जाएगा, एजी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एजी। और पिरिमिडीन में क्या हो जाएगा, सीटी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सीटी हो जाएगा। ठीक है, तो एडेनिन, ग्वानिन, ठीक है, साइटोसिन और थाइमिन। ठीक है, थाइमिन यहीं पे क्या पाया जाता है, यूरेसिल पाया जाता है। क्या पाया जाता है, यूरेसिल। ठीक है, अब कहा जाता है कि अब ये ऊपर वाला एक दूसरे से जुड़ता है, तो अब जब ये जुड़ता है एडेनिन और किससे जुड़ता है, एडेनिन और नीचे का किसके, साइटोसिन के साथ। किसके साथ, नाइट, किसके साथ, साइटोसिन के साथ। तो किसके, डबल बॉन्ड से जुड़ता है। ठीक है, किससे जुड़ता है, किससे, ए जो है वो टी से जुड़ता है डबल बॉन्ड के साथ। तो एडेनिन क्या हो जाएगा, थाइमिन हो जाएगा।
और जो और ये जी किसके साथ जुड़ता है? वो त्रिबॉन्ड सी के साथ जुड़ता है डीएनए में। किसमें? डीएनए में। अगर डीएनए में नाइट्रोजन बेस पूछे जाएं तो डीएनए में नाइट्रोजन बेस क्या होता है? एडेनिन होता है, ग्वानिन होता है, साइटोसिन होता है, थाइमिन होता है। कितने बेस होते हैं? चार, याद रखना, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन। अगर आपने थाइमिन को हटा दिया यहां से और यूरेसिल को रखा तो ये चार नाइट्रोजन बेस आरएनए में पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं? आरएनए में। आरएनए में, आरएनए में क्या हो जाता है? ए जी और सी यू, ठीक है। और डीएनए में बात करते हैं, डीएनए में तो डीएनए में कौन से नाइट्रोजन बेस आ, बेस आ जाते हैं? एडेनिन आ जाता है, ठीक है, ग्वानिन आ जाता है, साइटोसिन आ जाता है, ठीक है, और कौन आ जाता है? थाइमिन। अगर थाइमिन को हटा दिया तो क्या लगा दिया? यूरेसिल, तो किसमें पहुंच जाएगा? आरएनए। समझ में आया? और जो एडेनिन है वो किसके साथ? थाइमिन के साथ द्विबंध से जुड़ता है, और जबकि ग्वानिन साइटोसिन के साथ त्रिबॉन्ड के साथ जुड़ता है। तो याद रखना, अगर कोई ए, ए, प्यूरिन में बात करें तो प्यूरिन में कौन कौन से नाइट्रोजन बेस आते हैं? दो आते हैं, ए जी याद रखना। जैसे नई नई पत्नी आती है तो वो हमेशा अपने पति से हमेशा कहती है ओ जी, ए जी, ठीक है। और ए जी मीन्स कह देते हैं, कई लोग कह देते हैं गधा, ए गधा, ओ गधा, ओ जी से ओ गधा, ए जी से ए गधा, क्या हो जाता है? ए गधा, ठीक है। तो आप ऐसे ही याद रखना ना, प्यूरिन से क्या हो जाएगा? ए जी हो जाएगा, ए गधा, ठीक है। और अब देखो पिरिमिडीन में क्या होता है? सी और क्या होता है? यू। यू किसमें पाया जाएगा? किसमें पाया जाएगा? सी यू, ये आरएनए में, ये किसमें रहेगा? ठीक है, डीएनए में। अगर मॉडल पूछा जाए तो किसने दिया था? वॉटसन एंड क्रिक ने दिया था, ठीक है। अब इसके बाद आगे देखते हैं, अब देखते हैं कैसे डीएनए से आरएनए बनता है और आरएनए से कैसे डीएनए बनता है। और डीएनए और आरएनए का अंतर भी पीछे स्पष्ट कर दिया था, मैंने बता दिया था कि डीएनए की जो संरचना होती है वो कैसी होती है, डबल कैसी थी, ये संरचना कैसी होगी, द्विचक्राकार कह दें या द्विडिम्बलाकार कह दें, ऐसी संरचना हो जाएगी। लेकिन आरएनए की अगर संरचना की बात कर दें तो ये क्या होती है, सिंगल स्टैंडर्ड हो जाती है। और उधर बता दिया था नाइट्रोजन बेस में बता दिया था, तो नाइट्रोजन बेस में अगर थाइमिन को आप हटा दोगे और उसकी जगह यूरेसिल लगा दोगे तो वो किस में चला जाएगा, आरएनए में चला जाएगा। अगर यूरेसिल को हटा के थाइमिन लगा दिया तो वो किस में चला जाएगा, वो चला जाएगा किसमें, डीएनए में चला जाएगा। किसमें चला जाएगा, डीएनए में, ठीक है। तो अब देखते हैं कि देखो डीएनए से अगर आपको डीएनए ही बनाना है तो रेप्लिकेशन कहलाता है।
और डीएनए से अगर आपको आरएनए बनाना है तो वो ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है। और आरएनए को और अगर और बना दिया तो आगे आपको क्या आरएनए से क्या प्राप्त हो जाएगी? प्रोटीन प्राप्त हो जाएगी। क्या हो जाएगी? प्रोटीन प्राप्त हो जाएगी। इसे, इस घटना को ट्रांसलेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रांसलेशन। मुख्यतः आरएनए कैसी, आरएनए की संरचना देख लो कैसी होती है, सिंगल स्टैंडर्ड होती है, यानी कि ऐसी होती है, आधा ही डीएनए का आधा काट दो, क्या हो जाएगी? किसकी संरचना हो जाएगी? आरएनए। अब देखो आरएनए को तीन भागों में बांटते हैं, क्या होता है? एमआरएनए, टीआरएनए और आरआरएनए। ठीक है, अब जैसे खाना हमारे पेट में जाता है तो हमारे शरीर में ही पहले से ही 20 एमिनो एसिड क्या होते हैं, पहले से ही उपस्थित होते हैं। और 20 एमिनो एसिड मिलके और वो क्या बनाते हैं, एक प्रोटीन बनाते हैं। और प्रोटीन से हमें क्या प्राप्त होती है, क्या होती है, ऊर्जा। तो बस यही जो प्रोटीन बन रहा है वो किसके माध्यम से बन रहा है, आरएनए के माध्यम से। किससे बन रहा है, आरएनए के माध्यम से। और आरएनए के प्रकार देखें तो कितने प्रकार के हो जाते हैं, आरएनए तीन प्रकार के हो जाते हैं, mRNA messenger RNA, transfer RNA और क्या हो जाएगा, रिसीविंग आरएनए। ठीक है, चाहे रिसीव कर लो चाहे रिसीव निर्माण आरएनए कर ले। ठीक है, अब देखो एमआरएनए क्या करता है, इसको जो भी खाने में मान लो आपने खाना खाया, खाना कहाँ पहुंचेगा, पहले यहाँ से आहार नाल, आहार नाल से किसमें, आमाशय में, आमाशय से जब निकलेगा तो छोटी आंत में जब खाना पहुंचता है तो क्या होता है, उसका पाचन शुरुआत होता है। वहां से अब्जॉर्ब जो कर लेते हैं तो वहां से अब्जॉर्ब कर लेगा, यानी कि अवशोषण कर लेते हैं, तो क्या बन जाए, वहां से पहचानता है कौन, एमआरएनए। जैसे खाना जा रहा है एकदम पहचान लेगा, इधर अरे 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 क्या जा रहा है, एमिनो एसिड, तो 20 एमिनो एसिड की क्या कर लेगा, पहचान कर लेगा और अपने पास क्या करके रख लेगा, कौन, एमआरएनए। अब एमआरएनए कहेगा किससे, अब एमआरएनए जो तक रहा है और या जो देख रहा है वो तो ले नहीं जा सकता, वो कहेगा किससे, ट्रांसफर आरएनए। तो ट्रांसफर आरएनए आएगा, ये जो 20 मिल गए हैं वो 10 मिल गए हैं, वो 10 उठा के कहाँ लेके चला जाएगा, आगे लेके चला जाएगा। और 10 पहले से ही शरीर में ही उपस्थित होंगे, तो ये 10 आरएनए लेके कहाँ पे पहुंच जाएगा, आर आरएनए पे। आर आरएनए या क्या, क्या करेगा, इन 10 को लेके और 10 उसके पास पहले से उपस्थित शरीर में होते हैं, 10 और 10 मिलके क्या बना देंगे, 20 एमिनो एसिड मिलके एक प्रोटीन का क्या कर देते हैं, निर्माण कर देते हैं। समझ में आया? तो आरएनए के प्रकार ये सिंगल स्टैंडर्ड होता है, डीएनए डबल स्टैंडर्ड होता है, नाइट्रो अंतर भी बता दिया दोनों में। अब देखो क्या होता है, आरएनए से आरएनए, आर डीएनए से आरएनए ट्रांसक्रिप्शन घटना। डीएनए से अगर आरएनए बनाओगे तो क्या कहलाएगा, ट्रांसक्रिप्शन कहलाएगा। क्या कहलाएगा, ट्रांसक्रिप्शन। आरएनए से प्रोटीन बनाना ट्रांसलेशन कहलाता है। क्या कहलाता है, ट्रांसलेशन कहलाता है। जबकि अगर देखा जाए डीएनए से डीएनए अगर बनाना है तो वो रेप्लिकेशन कहलाता है। क्या कहलाता है, रेप्लिकेशन। डीएनए से डीएनए बनाने की कम आवश्यकता पड़ती है, आरएनए से डीएनए बनाने की बहुत ज्यादा आवश्यकता पड़ती है।
हमारे भारत में कोई भी ऐसी टेस्ट नहीं है जो आरएनए की टेस्ट कर सके। इसके लिए डीएनए टेस्ट की हैदराबाद मैंने आपको बता दी, फिंगर प्रिंटिंग भी कहाँ पे, हैदराबाद में ही है। तो डीएनए के लिए क्या किया जाता है, इस आरएनए को पुनः किसमें बदला जाता है, डीएनए में बदला जाता है। जब आरएनए को किसमें बदलोगे, डीएनए में बदलोगे, तो ये घटना क्या कहलाती है, आरएनए को किसमें बदलेंगे, डीएनए में, तो क्या कहलाएँगे, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है। क्या कहलाता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन किसमें, डीएनए बन जाएगा और डीएनए का आसानी से कर लेंगे परीक्षण। आप लोगों ने एक शब्द सुना होगा कोरोना में आरटीपीसीआर। जितना भी वायरस वायरस होता है उनके पास, सबके पास क्या होता है, आरएनए होता है। क्या होता है, आरएनए। तो आप लोगों ने सुना होगा, एक टेस्ट सुना होगा आरटीपीसीआर। अब आरटीपीसीआर टेस्ट क्या होता है, ये देखो नाक आँख के सलावा अलावा से लेके क्या कर लिया था, इसका परीक्षण कर लिया जाता है। तो आरटीपीसीआर टेस्ट क्या होता है, देखो आरटी आरटी मीन्स हो जाता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, यानी कि आरएनए को किसमें बदला, डीएनए में। अब डीएनए में जब बदला है तो उसकी पॉलीमर चेन रिएक्शन, यानी कि जो उसका श्रृंखलन रहा है उसी को क्या कह देते थे, आरटीपीसीआर टेस्ट कह देते थे। आरटीपीसीआर रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है, और क्या हो जाएगा, पॉलीमर चेन रिएक्शन, ठीक है। तो आरटी आरटीपीसीआर टेस्ट होता था। तो जितना भी कोरोना वोरोना वायरस है उसका पता किससे लगा लिया जाता था, आरटीपीसीआर से लगा लिया जाता था। अच्छा क्या है, डीएनए को मैंने आपको बता दिया था यह एक अनुवांशिक पदार्थ है। अनुवांशिक पदार्थ अब जैसे आप पढ़ेंगे, इसके बाद पढ़ेंगे कोशिका विभाजन। जब पढ़ेंगे तो कोशिका विभाजन के समय कोशिका विभाजन तीन प्रकार का पढ़ेंगे, तो उसमें देखेंगे कभी कभी ऐसा होता है कि जैसे गुणसूत्रों में जो बदलाव हो जाता है वो किसमें होता है, डीएनए के ही कारण हो जाता है, ठीक है। डीएनए में उपस्थित जो गुणसूत्र होते हैं, ठीक है, या गुणसूत्र में उपस्थित जो डीएनए होते हैं, डीएनए में क्या हो जाता है, जो बदलाव हो जाता है उसी से क्या हो जाता है, कोई किसी किसी की उंगली बढ़ जाती है, कोई छंगुन हो जाता है, कोई कोई क्या हो जाता है, ना तो स्त्री रहता है ना पुरुष, वो सब क्या मैंने बता दिया डीएनए में अनुवांशिक क्या होता है, अनुवांशिक पदार्थ होता है डीएनए। हमारा आंख कान नाक बनना है वो क्या है, किसमें, डीएनए। और डीएनए में भी देखा जाए तो वो किसमें है, जीन में। भारत में जीन में छेड़खानी पादपों पादपों में तो है, लेकिन जंतुओं में क्या है, बैन है, ठीक है। और जगह जो जैसे चाइना है तो चाइना में जीन पे क्या है, बैन नहीं है। अभी देखो भारत में प्रयोगशाला में पादपों पे हरगोविंद, अगर भारत में पूछा जाए प्रयोगशाला में जीन का जनक किन्हें कहता है, या तो कह, कह, कह दें अनुवांशिक पदार्थ का अध्ययन के जनक किसे कहते हैं, वो हरगोविंद खुराना को कहा जाता है। किसको कहा जाता है, हरगोविंद खुराना। अब हरगोविंद खुराना ने क्या किया था, देखो जैसे कद्दू है तो कद्दू मोटा तो हो रहा था लेकिन लंबा नहीं हो रहा था। वैसे ही लौकी देखी, लौकी क्या हो रही थी, लंबी तो हो रही थी लेकिन क्या हो रहा था, वो वो मोटी नहीं हो रही थी। लौकी का जीन निकाल के किसमें लगा दिया, कद्दू में। तो अब देखे हो कद्दू एकदम कैसे हो जाते हैं, बहुत लंबे लंबे हो जाते हैं, मोटे भी हैं। और जबकि अगर देखा जाए कद, अब लौकी क्या हो रही, लौकी भी अब क्या कद्दू वाला मोटा वाला किसमें लगा दिया, लौकी। तो अब लौकी भी क्या होने लगी, मोटी होने लगी। तो ये अब ऐसे ही जीन, अब चाइना क्या कर रहा है, चीन लोगों के जीन में बदलाव कर रहा है। वो ये देख रहा है कि लोग किस जीन के कारण थक रहे हैं, तो लोगों में ऐसा जीन लगा रहा है जिससे वो थके नहीं। और जीन का बदलाव एकदम नहीं दिखता, कई और पीढ़ी बाद दिखता है। समझ में आया? जैसे अभी उसमें देखा होगा, जैसे जापान में परमाणु हमला हो गया तो वहाँ लोगों में कई कई नागासाकी और हिरोशिमा में कई लोगों के तो जो बच्चे जन्म रहे थे तो वो क्या, उनके किसी का हाथ नहीं आ रहा था, किसी पैर नहीं आ रहा था, तो वहाँ पे क्या हो गया था, लोगों के डीएनए यानी कि जीन में क्या हो गया था, बदलाव हो गया था। तो डीएनए को भी आप अच्छे से समझ पाए होंगे और डीएनए से आरएनए बनना ये भी बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे, dna rna में अंतर भी बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे। अगर आपको यह अच्छे से समझ में आया है तो हमारे, हमें अवश्य सपोर्ट करें और वीडियो को लाइक अवश्य करें, और अच्छा ज़्यादा ही अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। सभी को, सभी साथियों को जय हिंद।